ये vacancy experienced fresher, cabin crew और ग्राउंड स्टाफ सभी के लिए हैं। Hello friends, welcome back to flyair. दोस्तों, फिर से हाजिर हूं आपके सामने एक नई वैकेंसी का अपडेट लेकर, और इस वीडियो में एक नहीं बल्कि लगता है कि तीन से चार वैकेंसी के बारे में आपको बताऊंगा। ये वैकेंसी कहां की है, किस एयरलाइन की है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सब कुछ जानने के लिए वीडियो को ध्यान से देखिए, आपके सवाल का जवाब जरूर मिल जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले humble request, fly air family का हिस्सा बने और इसके लिए करना बस इतना है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल में ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। कुछ भी जानना, पूछना या समझना हो तो वीडियो कमेंट में कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करता हूं, बताता हूं कि कहां कहां और किस किस एयरलाइन में वैकेंसीज हैं। तो आज के इस वीडियो में बहुत सारी वैकेंसीज हैं और हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे Cabin Crew के बारे में। दोस्तों अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो के स्क्रीन पे मैंने Qatar Airways की जो वैकेंसी है उसका पेज ओपन कर रखा है। अभी जो आप वैकेंसी देख पा रहे हैं ये गोवा की है, इसके बाद जो वैकेंसी है हैदराबाद, और इसके बाद जो वैकेंसी है थर्ड वैकेंसी अमृतसर। इन तीनों वैकेंसीज का डेट बस अब खत्म होने वाला है दोस्तों, जल्दी से अप्लाई कर दीजिए। लेकिन इन तीन के अलावा जो चौथी वैकेंसी रिफ्लेक्ट कर रही है वो है दोस्तों मुंबई के लिए। बहुत लोगों ने कमेंट किया कि सर मुंबई ने क्या गलती कर रखी है, कुछ तो बताइए वहां के बारे में। तो दोस्तों आप लोगों ने मांगा और ऊपर वाले ने कतर ने दे दिया। तो दोस्तों मुंबई की वैकेंसी आ रखी है Cabin Crew के रिगार्डिंग। इसकी रिक्वायरमेंट्स बहुत ही सिंपल है। इंटरनेशनल एयरलाइंस में जो मिनिमम एज है वो यहाँ पर दिया है 21, बाद बाकी आर्म स्टेज 212 है होनी चाहिए हाई स्कूल, मिनिमम एजुकेशन आपका हाई स्कूल एजुकेशन होना चाहिए, इंग्लिश हिंदी में फ्लुएंसी होनी चाहिए, फिजिकली और मेंटली आप स्ट्रांग होनी चाहिए और विलिंग टू रिलोकेट। भाई रिलोकेट क्यों नहीं हो जाएंगे, पैसे दे दो, जॉब दे दो, रिलोकेट हो जाएंगे। इसके अलावा आपकी पर्सनालिटी एक्सलेंट होनी चाहिए और पैशन फॉर सर्विस, क्योंकि पैसेंजर सेक्टर में आप काम कर रहे हो और वो भी Cabin Crew की तरह और उस पर भी Qatar Airways में, तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ आप में अच्छी होनी चाहिए। बाद बाकी डिटेल्स को आप यहाँ से एक्सप्लोर कर सकते हैं, लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डाल दूंगा। अप्लाई now पे जब आप क्लिक करेंगे पेज ओपन होगा कुछ इस तरह का। तो आपको अप्लाई करने के लिए इन पर्टिकुलर फोर डिटेल्स को, personal details, experience and education, job specific questions और फाइनली आपको सबमिट करना होगा। तो आगे बढ़ने के लिए आपको यहाँ पर नीचे एक्सेप्ट है उस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन आते हैं। अगर आपके पास लिंक्डइन का प्रोफाइल है तो उस पर क्लिक कीजिए और नहीं तो आप अपना रिज्यूम अपलोड कीजिए। आपका मैक्सिमम डिटेल्स अभी जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर नीचे ऑटोमेटिक फेच हो जाएगा। डॉक्यूमेंट फिलअप कीजिए, कंटिन्यू कीजिए, फाइनली आपका सबमिट हो जाएगा। यहाँ एक बात ऐड करना चाहूंगा, अगर आपके पास रिज्यूम नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक डाल रखा है, वहां से आप फ्री में रिज्यूम डाउनलोड कर सकते हैं और ऊपर आई बटन में जो आप देख पा रहे हैं रिज्यूम कैसे बनाएं उसे देखकर अपना रिज्यूम क्रिएट कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं चलता हूं इंडिगो के वेब पेज पे और आप देख पा रहे हैं इतनी सारी वैकेंसीज हैं। यहां भी Cabin Crew की वैकेंसी है दोस्तों, इसके रिगार्डिंग मैं स्पेशल एक वीडियो बना चुका हूं जो अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो के स्क्रीन पे। इसके रिगार्डिंग मैंने बता रखा है कि पूरे दिसंबर महीने में कहाँ कहाँ केबिन क्रू की रिक्वायरमेंट है, कहाँ कहाँ केबिन क्रू का वॉक इन इंटरव्यू है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप जाके चाहें तो चेक कर सकते हैं, ज़रूर देखिएगा। कहीं भी किसी भी वैकेंसी पे अगर मैं क्लिक करता हूँ, चलिए मैंने मुंबई के लिए ही क्लिक कर दिया, तो दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद इस राइट वाले साइड में जो डिटेल्स होता है वो होटल का होता है और यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है। आप फीमेल होनी चाहिए, इंडियन नेशनल होने चाहिए, वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए, एज 18 टू 27 इयर्स होने चाहिए, 10+2 होने चाहिए, रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, और आपकी fluency and clarity of speech in both Hindi and English. आपकी हाइट मिनिमम 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए और BMI as per the requirement. इसके अलावा पॉजिटिव बॉडी लैंग्वेज, बहुत सारी चीजें आप इससे गो थ्रू कीजिए, जाइए ट्राई कीजिए। तो दोस्तों अब हम फाइनली आते हैं ग्राउंड स्टाफ के बारे में। दोस्तों अभी आप जो देख पा रहे हैं airport operations and customer services, यहाँ पे इतनी सारी वैकेंसीज दिखा रही हैं। नीचे जो वैकेंसी आपको दिखा रही है चेन्नई, हैदराबाद और बेंगलुरु की, दोस्तों ये वैकेंसी एक्सपायर हो चुकी है। मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ कि इंडिगो इतने टाइम तक वैकेंसी को यहाँ पर छोड़ रही है। तो दोस्तों अब भी जो फ्रेश वैकेंसी है वो है फीमेल के लिए। जी दोस्तों, ये वैकेंसी आपको officer executive security female Durgapur के लिए ये है और इसका जो पोजीशन है officer executive security female Durgapur. दोस्तों इसके रिगार्डिंग यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन नहीं दिया गया है, तो मैं ये मानकर चलता हूं कि इसके लिए आप मिनिमम ग्रेजुएट होने चाहिए। तो दोस्तों एक बार ध्यान दीजिएगा, ये जो वैकेंसी है पर्टिकुलरली फीमेल के लिए है। ये जो डिटेल्स हैं आप इसको देखिए ध्यान से and if you are eligible please do apply. इसके अलावा senior executive crew control and logistic, इसमें आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। अच्छी वैकेंसी है, अगर आपको अपॉर्चुनिटी मिल गई it's really going to help you. Apply करना बहुत सिंपल है। ऊपर टॉप राइट में दो आपको पॉइंट दिख रहे हैं। First one is candidate login, अगर आपने रजिस्टर कर रखा है तो लॉगिन पे क्लिक करके आप ईमेल आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करके पूरा डिटेल फिलअप कर दीजिए। Second one is candidate sign up, अगर आपने रजिस्टर नहीं किया है तो आप कैंडिडेट साइन अप पे क्लिक कीजिए। उसके बाद जो पेज ओपन होगा वो कुछ इस तरह का होगा, first name, last name, email ID और एक पासवर्ड डालिए। उसके बाद नीचे जो कैप्चा है वहां पर कैप्चा को फिलअप कीजिए और I am not robot पे क्लिक करके साइन अप कीजिए, आपका डिटेल रजिस्टर हो जाएगा। उसके बाद जाकर ईमेल को वेरीफाई करके और लॉगिन कर लीजिए। दोस्तों अब हम आते हैं फाइनली स्टार एयर की वैकेंसी के बारे में। दोस्तों ऊपर जो वैकेंसी देख रहे हैं, contact centre executive, senior technical officer, technical officer और security agent, senior security agent और एएसएम, इसके रिगार्डिंग मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। आप इसका मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप जाकर वहां जरूर चेक कर लें दोस्तों। तो दोस्तों कॉन्टैक्ट सेंटर एग्जीक्यूटिव में बैचलर डिग्री या फिर फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं, मेल फीमेल दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वैकेंसी आप लोग के लिए अच्छी है, जाकर जरूर इसको ट्राई करें, अप्लाई करें। मैं चलूंगा जो दो न्यू वैकेंसीज इसमें ऐड हुई हैं उसके रिगार्डिंग। दोस्तों HR executive, senior HR executive, इसमें आपको एमबीए होना चाहिए। और फाइनल जो नेक्स्ट वैकेंसी है दोस्तों वो है एग्जीक्यूटिव पायलट हेलीकॉप्टर्स। ये आप देख पा रहे हैं डीजीसीए सीएचपीएल मिनिमम Hours and 1000 hours PIC on helicopter होना चाहिए, पायलट इन कमांड। इसके अलावा क्लास वन का मेडिकल विथ नो रिस्ट्रिक्शन आपके पास होनी चाहिए। ये सारे अगर डॉक्यूमेंट, सारे जो क्वालिटी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर आपके पास हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अप्लाई करना बहुत सिंपल है, नीचे अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो उसके बाद जो वेब पेज ओपन होगा वो कुछ इस तरह का होगा। बहुत ही सिंपल डिटेल्स हैं, आप इसको यहाँ पर फिलअप कीजिए। नेम जो फर्स्ट पार्ट है कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, सेकेंड पार्ट है एजुकेशन, थर्ड पार्ट है वर्क एक्सपीरियंस और फोर्थ पार्ट में दोस्तों आपको चूज फाइल पे करके अपना रिज्यूम यहाँ पे अटैच कर देना है। डिटेल करने के बाद सबमिट करेंगे तो आपका रिज्यूम सबमिट हो जाएगा। फ्रेंड्स अप्लाई कीजिए, ट्राई कीजिए, कोई दिक्कत परेशानी होगी तो please let me know, video comment में कमेंट कीजिएगा या फिर मेरे Instagram channel, Telegram channel flyair India पे मैसेज करके मुझसे पूछिएगा। I will try my best to assist you, to help you. Best of luck. तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे वीडियोस में क्या इंप्रूवमेंट चाहते हैं आप जो कि आपके फायदे के लिए हो, कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।